Welcome back. देखिए आज हम लोग सम ऑफ नेचुरल नंबर पे बात करेंगे कि नेचुरल नंबर अगर आपको सिंपली दिया हुआ है वन प्लस टू प्लस थ्री तो इसका सम का फार्मूला क्या होता है। अगर आपको ये स्क्वायर में दे रखा है तो इसका फार्मूला क्या होता है, राइट। अगर आपको ये क्यूब में ये सम दे रखा है तो इसका फार्मूला क्या होगा। ओके, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है ये एग्जाम पर्पज़ से। और एक हम लोग फोर्थ पावर भी ले लेंगे, फोर्थ पावर भी यूज़ पड़ जाता है एग्जाम में, तो इसको भी आप याद रखेंगे तो आपके लिए ईजी होगा, ठीक है। अब देखो सम ऑफ नेचुरल नंबर का स्क्वायर क्या होता है, तो सिंपली देखोगे कि ये आपका क्या है, एपी का सम है, और एपी का सम का फॉर्मूला क्या होता है, तो N by two first term plus last term, ठीक है। तो यही होता है। इसको शॉर्ट में ऐसे लिखा जाता है सिग्मा आर। ओके, आर आपका वन से एन है बाय डिफ़ॉल्ट, ठीक है, तो इसको ऐसे याद रखेंगे। इसका फॉर्मूला हो जाता है N N plus one two N plus one by six, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है, बहुत मुश्किल नहीं है याद करना, याद रखिएगा तो ईजिली आपको काम होगा। इसको देखेंगे तो ये होता है N N plus one by two का होल स्क्वायर, यानी जो फार्मूला ऊपर में था बस उसी का स्क्वायर कर दो तो ये आपको सिग्मा आर क्यूब हो गया, ठीक है। फोर्थ पावर का देखोगे तो इसका हो जाता है N N plus one two N plus one into three N square plus three N minus one divided by thirty. तो आप इसको देखोगे कि ये इससे मैच करता है, क्योंकि वो टू डिग्री था तो ये फोर डिग्री है, तो पहला जो तीन टर्म है वो उसी का है, और फिर एक जो इसमें चौथा फैक्टर ऐड हुआ है वो ये है, ठीक है। ये सारा फार्मूला देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे आप इसको देख सकते हो, ये फोर्थ पावर वाला ऊपर लिखा हुआ है, ठीक है। फिर आपका ये फर्स्ट एन नेचुरल नंबर का है, ये आपका sum of square of first n natural number हो गया, ये आपका sum of cube of first n natural number हो गया। तो इस ये सब आपका फार्मूला यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। तो कोई इशू नहीं है, आप इसको बहुत अच्छे से यहाँ से देख लोगे। ओके, अब देखो ये एग्जाम पर्पज से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कभी कभार आपको इसका प्रूफ पूछ देता है तो आप इसको बहुत ईजिली प्रूफ भी कर सकते हो। ओके, जैसे देखते हैं हम लोग यहाँ पे, जैसे पहले तो देखिए यहाँ पे एक फोर नंबर प्रॉपर्टी भी देख लीजिए, ठीक है। क्या है ये, सिंपली अगर सिग्मा वन है, सिग्मा वन का मतलब क्या हो गया कि आपको किसी कांस्टेंट को ऐड करना है। मान लो आर वन टू एन है लेकिन आपको सिर्फ वन दे रखा है, इसका मतलब ये है कि आप सिर्फ इस कांस्टेंट को क्या करेंगे, up to N times add करोगे, ठीक है। तो ये आपको क्या मिलेगा, ये आपको एन मिलेगा। तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। अब, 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 अब हम लोग सिंपल प्रूफ का बात करें, यहाँ पे देखते हैं प्रूफ भी इसका मैं आपको थोड़ा दिखा देता हूँ, कर पाएंगे, ठीक है। अगर किसी को प्रूफ का जरूरत है तो वो देख लीजिए कि मान लो जैसे मेरे को ये निकालना है sum of square of natural number, ठीक है। तो इसका यहाँ पे दो तरीका मैंने आपको बताया है। एक ये है कि आप ये टर्म देखो कि क्यूब माइनस के माइनस वन का होल क्यूब, राइट।
या अगर आप देखेंगे ना तो इसको एक्सपेंड करने से मेरे को ये मिलता है। अब कुछ नहीं, के का वैल्यू आप वन टू थ्री एन रखते जाइए, वन रखिएगा तो ये वन हो जाएगा तो वन माइनस जीरो हो जाएगा। अगर के का वैल्यू वन रखते हैं तो ये आपको ये मिलेगा। इधर आपका के का वैल्यू वन डालने से ये आ जाता है, ठीक है। के का वैल्यू टू डालोगे तो इधर ये आएगा, इस तरफ ये आ जाएगा। थ्री डालने से लाइक दैट, इस तरीके से आप के का वैल्यू एन तक डालोगे, ठीक है। तो आप क्या देखोगे यहाँ पे आपको जो है डायगोनली सब्ट्रैक्ट होता है, इसको हम लोग डायगोनल सब्ट्रैक्शन भी बोलते हैं। जैसे देखो ये one cube one cube cancel हो जा रहा है, ये two cube two cube cancel हो जाएगा, इसी तरीके से थ्री क्यूब आने वाले टर्म से कैंसिल होगा, और इसी पैटर्न में एन माइनस वन का होल क्यूब भी कैंसिल होगा। तो फाइनली आपको ओनली एन क्यूब बचता है, एन क्यूब माइनस जीरो, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखोगे कि यहाँ पे जब आप थ्री को कॉमन लोगे इस तरफ तो क्या हो जाएगा, वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर राइट प्लस एन का स्क्वायर माइनस थ्री। इसमें आप देखोगे थ्री कॉमन थ्री कॉमन लेंगे इसमें से सेकंड वाले में से, तो आपको आ जाएगा वन प्लस टू प्लस से लेकर के एन तक, और फिर आप वन को लास्टली एन बार ऐड करोगे तो एन आएगा, ओके। और इधर क्या आया हम लोग का, इधर हम लोग का सिर्फ बचा एन क्यूब, ठीक है। अब यहाँ से देखो इसको चूंकि मेरे को फाइंड करना है, इसको मैं सपोज कर लेता हूँ एस एन स्क्वायर। जैसे यहाँ पे मैंने इसको एस एन स्क्वायर से डिनोट किया था, sum of square of natural number minus three, ये आपको फॉर्मूला पता है, n into n plus one by क्या होता है, टू होता है, ठीक है, plus n is equal to n cube. अब यहाँ से बहुत क्विकली आप देखोगे कि आप जब सिंप्लीफाई करोगे तो three S n square is equal to क्या हो जाएगा, एन क्यूब हो जाएगा plus three n n plus one by two हो जाएगा और माइनस एन, ओके। अब बस इसको आप सिंप्लीफाई करेंगे तो आपको देखो ये रिजल्ट आ जाएगा, ओके। थ्री आपका चला जाएगा डिवाइड में, तो बहुत जल्दी प्रूफ कर सकते हैं। एक और जो दूसरा तरीका है जो और भी शॉर्टकट है वो ये है कि देखो आप जितना अच्छा डायगोनल सब्ट्रैक्शन बनाओगे ना उतना जल्दी बनता है। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं कि थोड़ा सा बड़ा फैक्टर बना, लेकिन अगर मैं इसको लूँगा टू आर प्लस वन का whole cube minus two r minus one का होल क्यूब, तो डायरेक्टली आपको क्या मिलता है twenty four r square plus two, okay. अब आप देखोगे यहाँ पे आप आप क्विकली अगर आर का वैल्यू रखते हो ना वन टू थ्री से लेके एन तक, देखो मैं इसमें देखो आर का वैल्यू अगर वन रखता हूँ तो क्या आएगा, तो आ जाएगा थ्री का क्यूब माइनस वन का क्यूब, ओके, इक्वल टू इधर आ जाएगा ट्वेंटी फोर इंटू वन का स्क्वायर प्लस टू। फिर आप टू रखोगे तो क्या आएगा, तो यहाँ पे आप टू रखोगे तो आ जाएगा फाइव क्यूब, इधर आ जाएगा आपका three cube equal to twenty four into two का स्क्वायर प्लस टू, राइट। फिर अगर आप थ्री रखोगे तो क्या आएगा, तो इधर सेवन क्यूब आ जाएगा, इधर आ जाएगा आपका five cube equal to twenty four into three का स्क्वायर प्लस टू। ये आपका चलता चलना है। लास्ट में आपका जो टू आर प्लस वन का होल क्यूब है उसको आप लिख सकते हो, एन डालेंगे तो एन हो जाएगा यहाँ पे minus two n minus one का होल क्यूब इक्वल टू आपका आ जाएगा twenty four n square plus two, right. अब आप देख सकते हो कि कितना ईजिली यहाँ पे मैं आपको बस ये दिखाना चाहता हूँ कि ये, ये डायगोनल सब्ट्रैक्शन का रूल है और जितना अच्छा आप इसको बनाएंगे उतना ज़्यादा वर्किंग करेगा। जैसे देखो यहाँ पे ये कैंसिल होता जा रहा है डायगोनली, तो फाइनली क्या बचेगा, फाइनली आप यहाँ पे देखोगे तो बचेगा इधर टू एन प्लस वन का होल क्यूब बचा है, माइनस वन का क्यूब बचा है वन इज इक्वल टू, इधर मैं ट्वेंटी फोर को कॉमन लूँगा तो मेरे को क्या बचेगा, एस एन का स्क्वायर, यानी one square two square three square n square, यानी ये टर्म बच रहा है। इसको हम लोगों ने एस एन स्क्वायर सपोज किया हुआ है, ठीक है। प्लस टू को आप एन टाइम्स ऐड करोगे क्या आ जाएगा, टू एन आ जाएगा। अब यहाँ से बहुत ईजिली आप क्या कर सकते हो, एस एन का एस एन स्क्वायर यानी sum of square of natural number निकाल सकते हो, ठीक है। यहाँ पे देखो जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे हम लोग देखेंगे क्या है, ए प्लस बी का होल क्यूब है, ओके। तो आप चाहो तो इसको ऐसे कर सकते हो, A cube minus B cube apply कर दो तो क्या हो जाएगा आपका, हो जाएगा two n plus one minus one, ठीक है, ए माइनस बी फिर ए स्क्वायर, तो ए स्क्वायर करेंगे, ए स्क्वायर, ठीक है, plus B square, A square plus A B करते हैं, ठीक है, और प्लस बी स्क्वायर, तो ये आपका आ जाएगा अंदर में, और इक्वल टू क्या आएगा, इधर आपका आएगा twenty four S n square plus two n, okay. तो अब देखो यहाँ पे ये आपका वन वन कैंसिल हो गया, ओके। तो यहाँ से आप देखोगे कि एस एन स्क्वायर क्या आ जाता है, तो ये मेरा आ जाएगा twenty four S n square is equal to आ जाएगा, राइट। यहाँ पे आपका टू एन है, टू एन, ओके, और ये टू एन को भी उधर ले जाएंगे तो क्या बचेगा, तो टू एन को कॉमन ले सकते हैं, तो हमारा यहाँ पे आ जाता है, देखोगे इसको आप एक्सपेंड कर दो तो आपका आ जाएगा four n square, right, plus four n, okay. अब यहाँ देखो वन, इसके पास वन आएगा, अच्छा फोर एन और टू एन सिक्स एन कर देते हैं, एक ही बार में कर देते हैं, ठीक है, सिक्स एन हो गया, फिर वन और वन टू और वन थ्री, तो थ्री और इधर से माइनस वन आपका, ठीक है। इसको आप सिस्टमेटिकली सिस्टमेटिकली सिंप्लीफाई करना, कोई दिक्कत नहीं है। तो आप देखो क्या आ जा रहा है, तो टू एन आ जा रहा है, फिर यहाँ पे आपका आ जाएगा four n square plus six n plus two, चाहो तो आप टू को फिर से कॉमन ले लो तो क्या आ जाएगा four n n square plus three n plus one, okay. अब यहाँ पे आप चाहो तो जैसे आपका ट्वेंटी फोर को नीचे ले आओ, ठीक है, तो आपका एस एन स्क्वायर क्या आ जाएगा, एस एन स्क्वायर मेरा आ जाएगा फोर बाई ट्वेंटी फोर यानी वन बाई सिक्स एन, इसका आप फैक्टर करोगे तो आ जाएगा एन प्लस वन और टू एन प्लस वन, सही है जी। तो आप देखेंगे कि काफ़ी ईजिली आपका ये बन जाता है, ओके। अच्छा यहाँ से हम लोगों ने टू को कॉमन लिया था, यहाँ पे टू एन स्क्वायर होगा, देखिएगा ना, two n square plus three n plus one, अब सही है, चलो तो ये आपका आ जाता है। देखो कितना जल्दी आपका आ गया, तो बहुत ईजिली आएगा, कोई इशू नहीं है, आप इस तरीके से प्रूफ कर सकते हो। अब जैसे मैंने स्क्वायर का निकाला ना, आप क्यूब का भी क्यूब का भी बहुत जल्दी निकाल सकते हैं। जैसे देखो यहाँ पे दिया हुआ है क्यूब के लिए, देखो ये है, तो इसके लिए अगर आप, मैं ये फैक्टर लेता हूँ, ठीक है, ये फैक्टर, तो यहाँ से मेरे को ये एक्सपेंशन मिलता है। के का वैल्यू वन टू थ्री एन डाल देंगे। इस तरीके से आप यहाँ पे जैसे वन रख दिया मैंने, फिर टू रख दिया, फिर थ्री रख दिया, राइट। इस तरीके से आप यहाँ पे रख करके देख सकते हो। तो फिर आप देख सकते हो यहाँ पे कि आपका ये, तो यहाँ पे भी डायगोनल सब्ट्रैक्शन होगा। जब सबको आप सम करेंगे ना, सम करेंगे देखो इस तरीके से ये कैंसिल होता जा रहा है, टू फोर प्लस माइनस में सारे इक्वल वैल्यू है, ठीक है। आपको इस पैटर्न में क्या मिल रहा है, वनली आपको इधर सिंपली आपको इधर इस तरफ क्या मिल रहा है, एन प्लस वन का whole four minus one four, okay. और यहाँ पे फोर को अगर कॉमन ले लें तो मेरा जो एस एन क्यूब है वो बचेगा प्लस सिक्स। यहाँ पे आप देखोगे तो ये आपका आ जाएगा एस एन स्क्वायर यानी one square two square three square n square, right, plus four, ये आपका वन प्लस टू से लेकर के आपका एन तक आ रहा है, एन को एन टाइम्स ऐड करेंगे तो अब ये आपको पता है ये आपका होता है n n plus one two n plus one by six, okay. और ये आपका एन है। अब सबको सिंप्लीफाई करोगे तो ओनली आपको एस एन क्यूब बहुत जल्दी निकल जाएगा ये वाला। और क्विक निकालना चाहते हो तो आपके लिए देखो एक और मेथड है कि आप ये डायगोनल सब्ट्रैक्शन ले लो, तो इससे आपको और भी जल्दी बन जाएगा, क्योंकि आपको डायरेक्टली क्या है आर क्यूब मिल जा रहा है, यानी आपको यहाँ पे स्क्वायर का या नेचुरल नंबर के सम का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप यहाँ पे आर का वैल्यू रखते जाओगे वन टू थ्री, तो आपको देखो क्या मिलेगा, वन रखेंगे तो आपका आ जाएगा टू का स्क्वायर माइनस जीरो का square equal to four into one cube. आप टू रखोगे तो क्या आ जाएगा, तो यहाँ पे आपका आ जाएगा सिक्स का स्क्वायर माइनस टू का square four into two cube, four into two cube, okay. फिर आप थ्री रखोगे तो क्या आ जाएगा, तो यहाँ पे आपका आ जाएगा ट्वेल्व का स्क्वायर माइनस सिक्स का square four into three cube, देख रहे हो ना। इस तरीके से आप देखोगे तो फिर यहाँ पे भी आपका डायगोनली सब्ट्रैक्ट होता जाएगा ऐड करने से, और फाइनली हमारा क्या बचेगा, तो फाइनली ये टर्म यहाँ पे बचेगा, यानी एन स्क्वायर प्लस एन का होल स्क्वायर, ओके। तो ये बचेगा, जबकि ये तो आपका कट जाएगा एन स्क्वायर माइनस एन का होल स्क्वायर, तो ये मेरा बच रहा है। तो इधर एन स्क्वायर प्लस एन का होल स्क्वायर बचा, इधर डायरेक्टली आप देखोगे फोर को कॉमन लोगे तो आपको S n cube one cube two cube three cube ये बच जाएगा, जो हमारा टारगेट है। देखो कितना क्विकली यहाँ से निकल गया, एस एन क्यूब आपका निकल गया n square plus n by four, ये ऊपर में होल स्क्वायर है, ठीक है। एन को कॉमन लूँगा तो एन एन प्लस वन और बाई टू ये पूरा का होल स्क्वायर आ गया, बिल्कुल बहुत जल्दी बन जाता है। तो प्रूफ करना भी ज़्यादा मुश्किल नहीं है, तो आप आसानी से प्रूफ कर सकते हो, ठीक है। ये तो खैर प्रूफ हो गया, प्रूफ हमारे हमारे लिए भी इंपॉर्टेंट नहीं है। अभी हमको क्या है, कुछ स्पेशल सीरीज को सम करना है, तो आइए हम लोग क्विकली उसको यहाँ पे करते हैं। हम लोग जैसे सम हमको निकालना है, इसका सम अगर निकालना है ना, ये क्या है आप देखोगे तो, तो ये आपका सिंपली है sum of square of even natural number. तो इसको मैं देखो बहुत ईजिली ऐसे कर सकता हूँ। देखो ये two point two into one का स्क्वायर है, ओके, ये आपका टू इंटू टू का स्क्वायर है, ये आपका टू इंटू थ्री का स्क्वायर है। इस तरीके से अब जहाँ इसमें अब आप टू को कॉमन लोगे, टू का स्क्वायर यानी फोर को कॉमन लोगे, अंदर में क्या आ जाएगा one square plus two square plus three square, okay, ये आ गया। अब ये तो फार्मूला आप जानते हो, तो सिंपली फोर इसका फार्मूला हो जाएगा n n plus one two n plus one divided by six.
अब चाहो तो आप इसको कट कर दो टू और ये थ्री, ठीक है। तो जो भी आ रहा है आपका देखो कितना जल्दी आपका आंसर आ जाता है, ठीक है। अगर मान लो आपको ऑड वाला का निकालना है ना, यहाँ पे sum of cube of odd integer दे रखा है, तो ये कैसे निकालेंगे? तो देखो इसका एक तरीका ये होता है कि आप इसका जनरल टर्म निकाल लो, ठीक है, जनरल टर्म निकाल लो, जनरल टर्म, राइट, या इसको आप बोलो कि एनथ टर्म आप इसका निकाल लो। तो आप यहाँ पे देखोगे कि ये आपका ए पी में है, अगर ये ए पी में है तो सिंपली इसका नेट टर्म क्या हो जाएगा, a plus n minus one into d, okay. तो ए आपका वन हो गया, एन माइनस वन और डी आपका हो गया two, okay, common difference two है यहाँ पे, तो ये आपका आ जाता है देखो टू एन माइनस वन, ये आ गया, ओके। तो ये आपका आ गया एन टर्म। तो अब यहाँ पे चूंकि क्यूब लगा हुआ है तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पे भी क्यूब ही लगा देंगे, ठीक है। तो एन टर्म ये आ गया मेरा क्यूब के फॉर्म में। अब देखो चाहो तो आप इसको क्या करो, एक्सपेंड कर लो, ठीक है, जैसे a cube minus a minus b का होल क्यूब में तो क्या आता है, तो आपका आ जाएगा ये a cube minus three a square b, यानी आपका twelve n square plus three a b square यानी सिक्स एन और माइनस बी क्यूब, तो ये आ गया, राइट। अब आपको जैसे ही निकालना है इसको ना, सपोज करो ये मेरे को एस एन है, तो एस एन क्या हो जाएगा, तो एस एन जो होता है ये अगर आप इसको अगर आप टी एन बोलोगे ना एन एस टर्म को, तो ये होता है आपका सिग्मा टी एन, ओके। तो यानी क्या हो गया, ये सिग्मा हो गया eight n cube minus twelve n square plus six n minus one. अब देखना कि अगर सिग्मा में कुछ लगा हुआ नहीं है, ठीक है, वैल्यू तो समझ लेना कि बाय डिफ़ॉल्ट क्या है, एन वन से आपका एन तक चलेगा, ठीक है। ये अगर ये आर में होता तो आर वन से एन तक चलता, ओके। सिंपली सिग्मा सिग्मा भी लिखा रहेगा तो वही मतलब है, तो कुछ करना नहीं है। आप यहाँ पे आठ को एट को बाहर निकाल लो, सिग्मा एन क्यूब बचेगा, कांस्टेंट को बाहर निकाल लो, सिग्मा एन स्क्वायर बचेगा, यहाँ सिक्स को बाहर निकालेंगे सिग्मा एन बचेगा, माइनस यहाँ पे वनली कांस्टेंट है तो हम लोग सिग्मा वन लिखेंगे, ओके। अब आपको कुछ करना नहीं है, आपको सिर्फ यहाँ पे वैल्यूज़ डाल देने हैं, ठीक है। फॉर्मूला आपको याद है, तो ये आपका क्या था, n n plus one okay by two, इस पूरे का होल स्क्वायर था, याद है ना, माइनस ट्वेल्व। यहाँ पे ये क्या था, ये आपका है n n plus one two n plus one by six, ये था जी, ओके, माइनस ये सम ऑफ नेचुरल नंबर है सिंपली, ये क्या था, ये n n plus one by two था, माइनस सिग्मा वन क्या था आपका, तो सिग्मा वन मैंने आपको बताया था कि वन को एन टाइम्स ऐड करेंगे तो एन आएगा, ठीक है जी। तो आपका यहाँ पे जो है जो एक कॉमन है एन एन प्लस वन, ये यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी, इसको कॉमन ले लेते हैं। अंदर क्या बच रहा है आपका देखोगे तो, तो यहाँ पे आपका बचेगा two, okay, n n plus one बचेगा, यहाँ पे आपका बचेगा two, two n plus one बच रहा है, और यहाँ पे आप देखोगे तो आपका ओनली थ्री बचेगा, ठीक है जी, ये माइनस एन। अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर दो, एन एन प्लस वन, यहाँ पे देखते हैं हम लोग, यहाँ पे टू एन स्क्वायर बन रहा है, प्लस टू एन बन रहा है, minus four n minus two और plus three minus n, okay.
तो यहाँ पे फाइनली क्या आ जा रहा है आपका n n plus one two n square minus two n और plus one, okay minus n. अब हम लोग चाहे तो एन को कॉमन ले सकते हैं फाइनली, और एन प्लस वन से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो आ जाएगा two n cube minus two n square plus n again two n square minus two n plus one, okay, और यहाँ पे माइनस वन, तो आपका ये वन वन कैंसिल हो जाएगा। तो फाइनली आप देखोगे तो फिर से आप ये ये भी आपका कैंसिल हो जा रहा है। तो अब हम एन को कॉमन निकाल लेते हैं फिर से, तो ये एन स्क्वायर हो जाएगा, अंदर में आपका बच रहा है टू एन स्क्वायर और ये आपका माइनस एन है, सो ओनली वन। तो ये आप देखो बहुत जल्दी इस तरह से आप आंसर को निकाल पाओगे, ठीक है जी। तो कोई इशू नहीं है, आराम से आपको काम करना है। थर्ड वाला देखिएगा कैसे बनाएंगे, जैसे टू क्यूब है, four cube, six cube, eight cube है, तो इसको आप ऐसे कर सकते हो, टू इंटू वन का क्यूब प्लस टू इंटू टू का क्यूब ऐसे लिख सकते हैं, टू इंटू थ्री का क्यूब, ओके। अब देखो आप सिंपल यहाँ पे देखोगे कि आपका जो टू का पावर क्यूब है नहीं एट ये कॉमन आ जाएगा और अंदर में आपका आ जा रहा है simply one cube, two cube, three cube, right. Sum of क्या, सम ऑफ आपका क्यूब ऑफ नेचुरल नंबर, तो ये आपका क्या होता है n n plus one by two का होल स्क्वायर होता है, ओके। तो ये आप देख सकते हो यहाँ पे ये आपका नीचे फोर है, फोर टू जा कट जाएगा तो आपका आ जाएगा two n square n plus one का होल स्क्वायर। बहुत जल्दी आप जो है आंसर इस तरह का क्वेश्चन का निकाल पाओगे, ठीक है। देखिए सपोज करो मेरे को ये फोर नंबर को करना है तो कैसे करेंगे हम लोग, तो यहाँ पे देखिए वन टू इंटू टू का स्क्वायर, टू इंटू थ्री का स्क्वायर, थ्री इंटू फोर का स्क्वायर, इस तरीके से दे रखा है, ओके। अब इसका सबसे पहले निकालना जनरल टर्म, ठीक है। जनरल टर्म कैसे निकालते हैं, तो मैंने आपको जैसे बताया था वैसे ही आप कर सकते हो। जनरल टर्म एनथ भी हो सकता है, ये आर एथ भी हो सकता है। अगर मैं आर एथ में लिखूँ तो आर एथ टर्म कई बार तो बहुत सिंपली आपका निकल जाता है। कैसे निकल जाएगा, जिसे देख सकते हैं आप यहाँ पे, पहला तो देखो वन है, टू है, थ्री है, ओके। तो इसके लिए सिर्फ आर आ जाएगा, ओके, चूँकि ये आपका ओनली नेचुरल नंबर जा रहा है। उसके बाद देखोगे तो वन से एक ग्रेटर, टू से एक ग्रेटर, थ्री से एक ग्रेटर, तो यानी नेक्स्ट वाला क्या है, आर प्लस वन का स्क्वायर है। तो बहुत जल्दी निकाल सकते हैं, ठीक है। ऐसे भी आप एक तरीका और है कि आप जैसे पहले निकाल लेना क्या, वन टू थ्री, इसका आर टर्म निकाल लेना, ठीक है, फिर इंटू कर देना, फिर आप टू थ्री फोर इसका आर टर्म निकाल लेना, ठीक है। और सेकंड वाला टर्म क्या है, स्क्वायर में, तो इसको आप स्क्वायर कर देना। अब दोनों देखोगे तो आपका ए पी में है, ठीक है। आप आर टर्म निकालोगे तो इसका आर आएगा और इसका फिर से वही आएगा आर प्लस वन, जैसा मैंने आपको बताया था, तो स्क्वायर। तो ऐसे भी आप कर सकते हैं, ठीक है। बट अगर जो आपका जो है सिंपली निकलता है तो आप उसको जल्दी निकालिएगा तो आपको टाइम बचेगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या आ जा रहा है, यहाँ पर आप देखोगे आर हो गया, ये आपका हो गया r square plus two r plus one, okay. Finally हो गया r cube plus two r square plus r. अब मान लो मेरे को एस निकालना है, एस क्या होता है, सिग्मा टी आर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे sigma r cube plus two r square plus r. अब देखो यहाँ पे सिग्मा आर क्यूब क्या हो गया, नेचुरल नंबर के क्यूब का सम हो गया, फिर यहाँ पे टू बाहर हो जाएगा सिग्मा आर स्क्वायर और सिग्मा आर, ठीक है। फॉर्मूला आप जानते हो ये क्या होता है, ये n n plus one by two का होल स्क्वायर होता है, ओके, प्लस टू, ये क्या होता है, ये n n plus one two n plus one by six होता है, ओके। और ये क्या होता है, ये होता है आपका n n plus one by two. अब कुछ करना नहीं है, इसको आप सिंपली सोल्व कर दो, चाहो तो आप n n plus one by two को कॉमन ले लो, जो कि ये सब में दिख रहा है, ठीक है ना। तो क्या बचेगा, तो बचेगा n n plus one by two, ये बचेगा, प्लस यहाँ पे आप देखोगे तो आ, हम लोगों का नीचे से टू निकल गया है तो, तो थ्री बचेगा, so two two n plus one by three बचेगा, ओके, और यहाँ पे आपका वन बचता है। अब आपको क्या करना है, सिंपल इसको सोल्व कर देना है, ठीक है, एलसीएम लेके कर लेना, कोई इशू नहीं है, बहुत जल्दी आपका सोल्व हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से देखो करना है। कुछ और भी अच्छे सीरीज़ है जो हम लोग जो इसके बाद वाले लेक्चर में करेंगे, तब तक मैं आपको कुछ होमवर्क देता हूँ, आप करके रखना, ठीक है ना। जैसे मान लो कि आपको एनएथ टर्म दे रखा है, एनएथ टर्म आपको अगर गिवन है, एनएथ टर्म क्या है आपको two n square minus three n plus five, ये अगर एनएथ टर्म है तो आपको बोलता है फाइंड एस एन, तो निकाल सकते हैं, सिर्फ आप सिग्मा अप्लाई करिएगा आपका निकल जाएगा, जैसा हम लोग ऊपर में किए थे, ठीक है, कि आपको सीरीज दे रखता है तो आपको एनएथ टर्म निकालना पड़ता है, यहाँ पर एनएथ टर्म आपका निकला हुआ है या गिवन है तो आपको डायरेक्ट एस एन निकालना है, तो बहुत आसानी से आप निकाल पाएंगे, ठीक है। फिर मान लो दूसरा मैं क्वेश्चन दे देता हूँ, आप फाइंड करना, फाइंड सम, इस सम को आप निकालना क्या है, वन इंटू टू का स्क्वायर प्लस टू इंटू थ्री का स्क्वायर प्लस थ्री इंटू फोर का स्क्वायर, राइट, इस तरह का। तो ये सब आप हम मेरे को, अच्छा ये तो शायद हो गया ना, मैंने आपको बता ही दिया, चलो इसको छोड़ो। एक और सम मैं आपको देता हूँ, फाइंड सम, सम करना आप, ठीक है, किसका, one into two into five plus two into three into six plus three into four into seven, okay, इसका। अब आप बोलोगे इसका सम कैसे करेंगे, तो इसका आप निकाल लेना पहले जनरल टर्म। अगर आप आर एथ टर्म निकालोगे तो तरीका मैं दिखा रहा हूँ, ठीक है। देखो पहला तो आपका वन टू थ्री ये चल रहा है, तो इसका तो सिंपली आर हो जाएगा, ओके। फिर आपका चल रहा है टू थ्री फोर रेगुलर चल रहा है, वन से एक ग्रेटर है ये, टू से एक ग्रेटर है, थ्री से एक बड़ा है, ठीक है ना, इस तरीके से चल रहा है। तो यानी जो सेकेंड टर्म है वो पहले टर्म से क्या है, एक बड़ा है, ये बोल सकते हो, और रेगुलर चल रहा है, तो यानी ये क्या होगा, पहला अगर आर है तो ये आर प्लस वन हो जाएगा, ओके। तो जो आप जल्दी कर सकते हैं वो आप जल्दी कर लें, हाँ। फिर लास्ट वाला क्या चल रहा है, लास्ट वाला चल रहा है आपका फाइव सिक्स सेवन ऐसे चल रहा है, ओके। तो आप देखोगे कि एक्चुअली क्या है कि इससे थ्री ग्रेटर है, ये तीन बड़ा है, ये इससे देख रहे हो तीन बड़ा है, ठीक है। तो जो भी टर्म यहाँ पे लिए हो उसमें आप तीन जो है बड़ा कर दो, प्लस तीन कर दो, क्या हो जाएगा, आर प्लस फोर हो जाएगा, ठीक है। तो बिल्कुल सिंपल आप इस तरह का फॉर्मूला लिख सकते हो, ठीक है, सिर्फ देख करके, ओके। और चाहो तो वो एपी वाला टेक्निक भी लगा सकते हो कि सबका अलग अलग निकाल लो, है ना। वन पहला टर्म का ले लो, फर्स्ट टर्म का आर टर्म हो जाएगा, ठीक है। पहला टर्म क्या है, वन है, टू है, थ्री, तो पहले वाले का आर टर्म, फिर इन टू, फिर टू है, थ्री है, फोर है, सेकंड वाला तो टू थ्री फोर का आर टर्म, फिर आपका फाइव है, सिक्स है, सेवन है, तो इसका आर टर्म, ठीक है। तो ये तीनों का आर टर्म निकालेंगे, इसका तो आप निकाल के देख लेना, एपी में है ना तो आर ही आएगा, इसका आप निकाल के देखना क्या आएगा, आर प्लस वन आएगा, इसका आप निकाल के देखना आर प्लस फोर आएगा, ठीक है। तो आप एपी में अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का जो जनरल टर्म का फॉर्मूला है उसको लगा लगा के हर फैक्टर का निकाल सकते हो, और जो फैक्टर जिस फॉर्म में है, जैसे यहाँ पे कोई स्क्वायर में तो नहीं था, सब सिंपल है, ठीक है, तो सिंपल में लिखेंगे, जैसे ऊपर मैंने करके आपको दिखाया था कि अगर स्क्वायर में होगा तो स्क्वायर में लिखेंगे, ठीक है। तो आपको फाइनली क्या करना है, आर टर्म फाइंड आउट करना है, चाहे आप ऐसे फाइंड करो या आप डायरेक्टली देख के फाइंड कर लो, ठीक है। और ये अगर निकल गया तो फिर आपको इसको मल्टीप्लाई करके लिख देना, जैसे यहाँ पे आप मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा, ठीक है। और अच्छे से करेंगे तो आ जाएगा R cube plus five R square plus four R. अब आपको सिंपली आर टर्म मिल गया तो आपको एस एन निकालना है तो सिग्मा आर होता है, ठीक है, सिग्मा टी आर। तो ये बहुत ईजिली आपका निकल जाएगा, आप इसको करके रखना, ठीक है। कुछ और अच्छे दो तीन एग्जाम्पल के साथ हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में हाजिर होंगे, तब तक आप अच्छे से पढ़ते रहो, ठीक है, और पूरा कंटेंट अच्छे से कर लो, प्रैक्टिस आपकी अच्छी रहनी चाहिए, ओके। तो आई आई होप आपके लिए फ्रूटफुल था, अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आप पूरा कोर्स करना चाहते हो, ठीक है, तो कोर्स के लिए आपको मेरे एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड करके आप वहाँ से कोर्स को पढ़ सकते हैं, ठीक है। Thank you very much.